हमें से कई लोग, और शायद आप भी, जब किसी मीटिंग में जाते हैं, विशेष करके हीलिंग मीटिंग में, जहाँ चंगाई की सभाएँ होती हैं तो वहाँ पर आपने देखा होगा बहुत भीड़ लगी रहती है और कई प्रकार के लोग आते हैं, बीमारियों से ग्रस्त होते हैं। किसी को शारीरिक चंगाई होती है तो किसी को दुष्ट आत्मा की परेशानी है। आ, तो तरह तरह के लोग आते हैं और इस आशा से आते हैं कि भाई उनको चंगाई मिल जाए। आपने देखा होगा टे, टेलीविज़न में, यूट्यूब में और वैसे भी आम सभाएँ जो मसीही लोग करते हैं, विशेष करके कुछ मसीही लोग जो बोलते हैं कि फलाना फलाना जगह पर इस शहर में आत्मिक चंगाई की सभा हो रही है, आप बीमारों को लाइए, चंगाई पाइए और इस प्रकार से इसको बोलते हैं हीलिंग क्रूसेड या चंगाई वाली सभा। और बहुत इंटरेस्टिंगली बात यह है कि भाई वहाँ बहुत लोग जाते हैं, भीड़ की भीड़ जाती है। और बाद में मैंने गवाही भी सुना है, मैं वो चंगाई वाली सभा में गया और वहाँ पर मैं ठीक हो गया, या मेरी माँ या मेरे पिता या अंकल बहन जो भी हो वो बिल्कुल ठीक हो गए। और वो ये कहते हैं कि हम इस बात की गवाही देते हैं कि हाँ प्रभु यीशु मसीह ने हमें चंगाई दी है। और कई कई जगह पर तो हमने देखा कि लोग इतनी भारी चंगाई दे चंगाई की बात करते हैं कि वो स्टेज में बुलाते हैं नाम लेकर के, हाँ भाई आप आइए, बताइए आप क्या, आपको क्या हुआ था। फिर वो लड़क वो लड़का या जो भी व्यक्ति जिसको चंगाई मिली है वो बताता मैं लंगड़ा था और या मैं गूँगा था, तो देखो अब मैं बोलने लगा। और जब वो बोलते हैं कि बोलो बोलो प्रभु यीशु मसीह की जय या ऐसी कुछ बातें, तो वो बोल भी देता है और बोला अच्छा चलो तुम चल पाते हो, जरा सबको दिखाओ चल पाते हो कि नहीं, बिना किसी लाठी के, बिना किसी सहारे के, और वो चलने भी लगता है। तो लोग खूब तालियाँ बजाते हैं और बोलो प्रभु यीशु मसीह की जय और ये वो, मतलब इन सब बातों की बातें वो करते हैं। मैंने भी ऐसी कई सभाएँ देखा है और आपने भी देखा होगा, और कई लोगों से व्यक्तिगत रूप से भी मैं मिला हूँ, ठीक है। अब मैं इसके बारे में कोई अपना न्याय या जजमेंट तो मैंने सुना नहीं सकता, क्योंकि परमेश्वर आज भी चंगाई देता है। जी हाँ, यदि ये उसकी इच्छा है कि वो हमें चंगा करे तो वो हमें चंगाई देता है। मुझे याद है कि मुझे दो तीन बार विशेष करके जो मैंने प्रार्थना किया उसने मुझे चंगाई दिया। तो मैं इस पर कोई भी बात नहीं बोल रहा, बोल रहा हूँ कि ये गलत है या सही है। मैं ये सिर्फ बता रहा हूँ कि आजकल जो विशेष सभाएँ, चंगाई वाली सभाएँ जो होती हैं, वो बहुत पॉपुलर हैं और ऐसा मालूम पड़ता है कि कुछ लोग इससे फ़ायदा भी उठाते हैं। तो आज का जैसा कि आपने देखा होगा कि जो मेरा टॉपिक है, जो जो मेरा शीर्षक है वो इस प्रकार से है, क्या शारीरिक चंगाई या आत्मिक चंगाई, कौन सी इम्पोर्टेंट है, कहाँ महत्वपूर्ण बातें हम आ, देखना पसंद करते हैं बाइबल के अनुसार। अब जैसे कि आप इस स्लाइड में देख रहे हैं कि बाएँ तरफ प्रभु यीशु मसीह एक अंधे को आँखें दे रहे हैं, जो कि हम गॉस्पेल्स में या सुसमाचार में इसके बारे में पढ़ते हैं। और आप जानते हैं कि प्रभु यीशु मसीह ने आ, कई मिरेकल्स, कई प्रकार के आश्चर्य कर्म उसने आ, किए। ये आप पढ़ते हैं मत्ती में, मरकुस, लूका और यूहन्ना में भी। जैसे कि अंधों को आँखें देना, गूंगों को बोलने की सामर्थ देना, लंगड़ों को पैर देना, चलने की सामर्थ देना, कोढ़ियों को चंगा करना, बीमारियाँ, कई प्रकार की जो बीमारियाँ हैं उसको प्रभु यीशु मसीह ने चंगाई किया, बुरी आत्माओं को निकालना और यहाँ तक कि मुर्दों को भी जिलाना। आप जानते हैं लाजरस के बारे में किस प्रकार से वो मुर्दा था और आ, वो मर गया था, तीन चार दिन से मरा हुआ था और प्रभु यीशु मसीह ने आए, यूहन्ना उसका ग्यारहवां अध्याय में हम पढ़ते हैं, और वहां पर उन्होंने उसको मुर्दे में से जिलाया। और प्रेरितों के बारे में भी हम पढ़ते कि उन्होंने मुर्दों में से जिलाया प्रभु यीशु मसीह के नाम में। तो ये जो सामर्थ्य के काम हैं, ये जो आश्चर्य के काम हैं, परमेश्वर अपने सामर्थ्य के द्वारा लोगों के बीच में करता है, ठीक है। और यदि आप ध्यान से देखें तो पूरे चार सुसमाचारों में हमें कम से कम सैंतीस मिरेकल्स पढ़ने को मिलते हैं। सैंतीस आश्चर्य कर्मों का जिक्र किया जाता है जो मत्ती, मरकुस, लूका, यूहन्ना में पाया जाता है, ठीक है। तो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है, विशेष करके आप अगर मरकुस रचित सुसमाचार पढ़ें, मरकुस चार, पाँच, छह, सात, आठ, तो वहां पे आपको एक के बाद एक मिरेकल, एक के बाद एक आश्चर्य कर्म आपको दिखाई देंगे। और परमेश्वर का धन्यवाद हो कि वो ये काम किया और लोगों को इससे फायदा भी हुआ। अब जो प्रश्न मैं आज आपके सामने उठाना माँगता हूं और आपसे पूछना भी माँगता हूं और मैं अपने विचार भी प्रकट करना माँगता हूं, क्या प्रभु यीशु मसीह का आना इस दुनिया में सिर्फ शारीरिक चंगाई थी या इससे भी कोई और गहरी बात हम बाइबल में पढ़ते हैं? ये प्रश्न शायद आपने कभी पूछा होगा या किसी से पूछा होगा या अपने आप से पूछा होगा, यार प्रभु यीशु मसीह ने चंगाई दी। अच्छा, एक और चीज मैं आपको बताऊँ, आज उस प्रकार की चंगाई नहीं देखते हैं जिस प्रकार की बातें हम मत्ती, मरकुस, लूका, यूहन्ना में पढ़ते हैं। अब आप बोलेंगे भाई हम गए थे इस फलाने फलाने मीटिंग में, आ, वहां पर तो जबरदस्त चंगाई हुई। आपको पता है मैं ऐसे कई लोगों से मिला हूं जिन्होंने आ, ये दावा किया कि मैं ठीक हो गया और एक महीने तक खूब गुणगान किया, चर्च भी जाने लगे थे, सब कुछ हुआ। आज उनका कोई अता पता नहीं है। जी हाँ, जिनको मैंने बात किया कि कैसे चंगाई हुई और बड़े खुशी थे, आज उनका कोई चर्च में कहीं कुछ अता पता नहीं है। अब वो अपने वो पुराने जो सिस्टम है, पुराने जो विश्वास है, बातें हैं, उन पर वापस चले गए। तो प्रश्न मेरा ये है, क्या प्रभु यीशु मसीह चंगाई देने ही आया या इससे भी बढ़कर बात प्रभु यीशु मसीह करने आया? और आप समझ सकते हैं कि इससे भी बढ़कर के प्रभु यीशु मसीह के आने का उद्देश्य ये कतई नहीं था कि वो बीमारों को चंगा करें। हालांकि वो उसने चंगाई दी, उन्हें कोढ़ियों को चंगाई दी, उसने किया, या मुर्दों को जिलाया, ये सब बातें तो हैं, लेकिन ये प्रभु यीशु मसीह की प्राथमिकता बातों में नहीं है। जी हाँ, यदि आप पूरा मत्ती, मरकुस, लूका, यूहन्ना पढ़ें तो आपको ये आ, बात यहाँ पर दिखाई देगी, क्योंकि कई लोग हैं जो प्रभु यीशु मसीह के पीछे चलते तो थे अपने स्वार्थ के लिए, भाई हमें रोटी मिलेगा या हमें चंगाई मिलेगी और आ, मतलब कुछ हमें मिलेगा तभी हम प्रभु पर विश्वास करेंगे। और हो सकता है किया भी हो, हो सकता है किया हो। हम ऐसे लोगों को भी जानते हैं जिन्होंने चंगाई पाई और उसके बाद से फिर वो प्रभु के पीछे चलने लगे और आज वो प्रभु के पीछे चल रहे हैं, बड़े-बड़े काम प्रभु के लिए कर रहे हैं, प्रभु का प्रचार कर रहे हैं। तो मैं एक प्रश्न यहाँ पर लाना मांगता हूं जो बार-बार आप समझ सके होंगे कि यीशु मसीह के आने का जो उद्देश्य है वो ये है आत्मिक चंगाई, सिर्फ शारीरिक चंगाई नहीं, आत्मिक चंगाई। अब जरूरी है भाई, कौन नहीं चाहता शारीरिक चंगाई? अगर मेरे बीमार है, मेरे मुझे कुछ समस्या है शारीरिक रूप से या मानसिक रूप से, तो मैं चाहता हूँ कि भाई मैं चंगा हो जाऊँ। कौन नहीं चाहेगा? अरे भाई क्यों हम इतना पैसा बर्बाद करें, क्यों नहीं हम किसी से प्रार्थना करवा लें और चंगे हो जाएँ। देखिए, ये परमेश्वर के ऊपर निर्भर है कि वो उस व्यक्ति को चंगा करें कि नहीं। कभी-कभी हम लोग क्या करते हैं, हमारे जो कुछ नेता हैं जो चंगाई की सभा चलाते हैं, वो जबरदस्ती फोर्स करते हैं, यीशु मसीह के नाम में बिल्कुल ठीक हो जा, हो जा, हो जा, बोल बोल बोल। अब वो बेचारा परेशान हो गया, वो बोलने लगता है या जो भी है। लेकिन क्या ये सच में परमेश्वर ऐसा चाहता? देखिए भाई, मैं आपको ये बात बताना माँगता हूँ, प्रभु यीशु मसीह के आने का उद्देश्य है आत्मिक चंगाई, पहली बात। फिर अगर वो शारीरिक चंगाई चाहता है तो वो चंगाई भी दे सकता है और देता भी है, इसमें कोई शक की बात नहीं है। परमेश्वर तो परमेश्वर है ना, वो तो हमें चंगाई देता है, हमारी बीमारियों को दूर करता है। लेकिन ये प्राइमरी प्राथमिक बात नहीं है। प्रभु यीशु मसीह के आने का जो उद्देश्य था कि लोगों को उनके पापों से छुटकारा दे, ये है प्रभु यीशु मसीह के आने का उद्देश्य, जिसको हम बोलेंगे आत्मिक चंगाई। एक तरह से पाप को हमारे जीवन से निकालना, पाप के जो रोग है, पाप का जो वायरस है, वो हमारे जीवन से निकालें, ये इसको हम कहेंगे आत्मिक चंगाई। आत्मिक रीति से वो प्रभु में ठीक किया गया और अब उस, अब उसका संबंध क्या है, प्रभु के साथ बिल्कुल सही बैठता है। तो मैं ये बात आपको बताना माँगता हूँ कि जी हाँ, शारीरिक चंगाई अपनी जगह पर इसकी महत्वपूर्णता है। जैसे कि आप लेफ्ट वाले पिक्चर में देख रहे हैं कि राइट वाले में आप देखिए, वहाँ पर मैंने लिखा है जो सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे मेन बात वो ये है, पापों से पश्चाताप। और जैसे कि अभी थोड़े समय क्रिसमस बीत गया, यीशु मसीह का आना हुआ एक चरनी में, और स्वर्गदूतों ने क्या कहा? भाई यूसुफ से ये बात कही गई कि तू, तेरी पत्नी गर्भवती होगी और तू उसका नाम क्या रखना? यीशु। यीशु का मतलब क्या है? पापों से छुटकारा देने वाला। पापों से छुटकारा देने वाला, उसका नाम क्या है? यीशु। ये नहीं कि बीमारियों से छुटकारा, कोढ़ियों से छुटकारा, हाँ, अंधों को आँखें देना, ये मतलब नहीं है। पापों से छुटकारा देने वाला। और जब आ, उसका आने का मकसद यही था, तब उसने क्रूस का, क्रूस के ऊपर अपना बलिदान कर दिया। अब देखिए, मैं आपके लिए एक पद पढ़ना माँगता हूँ यहाँ पर, हालाँकि और भी ढेर सारे पद हैं जो आप जानते होंगे, लेकिन एक पद बहुत इंपॉर्टेंट है, वो पाया जाता है मत्ती रचित सुसमाचार और उसका चार अध्याय और उसका सत्रहवां पद।
मत्ती उसका चार अध्याय और सत्रहवां पद। उस समय से यीशु ने प्रचार करना और यह कहना आरंभ किया, मन फिराओ क्योंकि स्वर्ग का राज्य निकट है, निकट आया है, मन फिराओ। और फिर अगर आप देखेंगे कि जैसे कई पद जो पाए जाते हैं, जैसे कि यूहन्ना तीन सोलह, आप तो जानते हैं क्योंकि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम रखा कि उसने अपना इकलौता पुत्र दे दिया ताकि जो कोई उस पर विश्वास करे नाश न हो परंतु अनंत जीवन पाए। कहने का मतलब पापों से छुटकारा। एक और पद है, आप जानते हैं यूहन्ना एक बारह में क्या लिखा हुआ है कि जितनों ने उसे ग्रहण किया उसने उन्हें परमेश्वर के संतान होने का अधिकार दिया, अर्थात वे जो उसके नाम पर विश्वास करते हैं। और भी ढेर सारे पद हम देखते हैं। यीशु मसीह ने कहा, मार्ग, सत्य और जीवन मैं ही हूं, बिना मेरे द्वारा कोई पिता के पास नहीं पहुँच सकता। एक जगह और लिखा हुआ है यूहन्ना ग्यारह पच्चीस में क्या है, पुनरुत्थान और जीवन मैं ही हूं, यदि कोई मर भी जाए तो, यदि वो मुझ पर विश्वास करता है तो यदि मर भी जाए तो भी जिएगा। तो सुनिए, यहाँ पर भाई बीमारियों की चंगाई के बारे में तो नहीं है, यहाँ पे कोढ़ियों की चंगाई के बारे में तो नहीं है, यहाँ पर जो अंधे हैं उनके चंगाई के बारे में तो नहीं है, यहाँ पर आत्मिक चंगाई की बात पूरे मत्ती, मरकुस, लूका, यूहन्ना में पढ़ते और पूरे जो हमारे न्यू टेस्टमेंट है, नया नियम, रोमियो में भी यही देखेंगे। पहला कुरिन्थियों उसका पंद्रहवां अध्याय तीन चार पांच में क्या लिखा हुआ है कि आ, वचन के अनुसार प्रभु यीशु मसीह हमारे पापों के लिए मारा गया, गाड़ा गया और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा और आज वो जीवित है, है ना। तो ये सब बातें क्या बता रही? ये बातें इस बात को प्रदर्शित कर रही है कि यीशु मसीह के आने का पूर्ण उद्देश्य, प्राइमरी प्राथमिकता यही था कि वो हमारे पापों के लिए बलिदान अपने आप को चढ़ाए और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे, ताकि जो कोई उस प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करे, पश्चाताप करे, विश्वास करे, तो उसके पाप क्षमा हो जाएँगे। ये है आत्मिक चंगाई, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। अब सोचिए, अगर कोई लंगड़ा है, हम्म, वो आता है ये सभाओं में, ठीक है, आत्मिक चंगाई वाली सभाएँ जो करते हैं ये क्रिश्चियन लोग, जो मसीह लोग करते हैं, हालाँकि इसमें कोई बुराई नहीं, लेकिन उन लोगों उन लोगों का ध्यान सिर्फ चंगाई पर ही है, पापों से पश्चाताप पर नहीं है। मैं सब सब लोगों के लिए नहीं ऐसा बोल रहा हूं, कुछ लोग हैं ऐसा जो आत्मिक जो चंगाई देते हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात वो आत्मिक बातों पर भी ध्यान देते हैं। लेकिन कुछ ऐसे हैं जो सिर्फ और सिर्फ शारीरिक चंगाई पर ही अपनी सेवकाई करते हैं। तो ये गलत धारणा हमें निकालना है।
अब कोई अगर आता है और लंगड़ा है समझ लीजिए, और उसको समझ लो कुछ ऐसा हो भी गया कि वो चलने लगा, दौड़ने लगा, लेकिन उसने अभी तक विश्वास नहीं किया। अरे भाई, विश्वास करना सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट प्राइमरी बात है। अब विश्वास अगर नहीं किया तो ऐसा लग रहा है कि वो चंगाई तो पा लिया, अब वो दौड़ते हुए नरक की ओर जा रहा है। क्या यही प्रभु यीशु मसीह के आने का उद्देश्य है? बिल्कुल भी नहीं। प्रभु यीशु मसीह के आने का उद्देश्य सिर्फ और सिर्फ ये है कि हम अपने पापों से पश्चाताप करें, उस बलिदान पर विश्वास करें जो प्रभु यीशु मसीह ने हमारे लिए क्रूस पर बलिदान किया और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। ये है, अगर आप पूरा नया नियम पढ़ेंगे तो उसमें पूरा जो सार है वो यही है कि आत्मिक चंगाई, आत्मिक चंगाई, पापों से क्षमा, पापों से पश्चाताप, नया जन्म, है ना, ये बातें आपको पढ़ने को मिलेंगी। तो शारीरिक चंगाई अपनी जगह पर है। और यदि मैं तो आपको ये कहूँगा, अगर सबसे पहले हमने प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास किया तो हम अगर चाहें प्रार्थना करें, हमारे शरीर में हो सकता कोई बीमारी हो, दर्द हो, कोई भी बात हो, हम परमेश्वर से प्रार्थना करें, हो सकता है वो हमें चंगाई दे। ये उसकी मर्जी है, ये उसकी इच्छा है, ये उसकी आशीष है। लेकिन सबसे पहले हमें प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करना है। अब कभी कभी क्या होता है कि लोग चलिए लोग मान लेते हैं कि कोई किसी बीमारी से चंगाई प्राप्त कर लिया है ना, समझ लो 10-12 साल की कोई बीमारी चल रही थी और वो आत्मिक सभा जो हुआ, चंगाई वाली सभा, वहाँ गया या गई, और वहाँ पर उसने प्रार्थना करवाया पास्टरों से और ऐसा लगा कि चंगा हो गया, और उसने आ, बोला अरे मुझे चंगाई मिल गई है, अब तो मैं प्रभु पर विश्वास करूंगा, करूंगी। लेकिन अगर मेरा जो मन परिवर्तन चंगाई के द्वारा ही हुआ है तो फायदा क्या? अरे साहब, क्या मैं अपने मन से पश्चाताप किया क्योंकि मैं पापी हूं? क्या मैं विश्वास करता हूं कि यीशु मसीह मेरे पापों के लिए मारा गया? चंगाई के द्वारा अगर हम प्रभु के पास कैसे आ सकते हैं? अगर समझ लीजिए हम प्रभु के पास आ गए और फिर कुछ बीमारी आ गई और अगर हम प्रार्थना करें और नहीं हुआ तो फिर वापस चले जाएंगे। नहीं, सबसे पहले मैं ये सोचता हूं कि मन का परिवर्तन अत्यंत आवश्यक है, चाहे चंगाई आपको मिले या ना मिले। ये बात आप ध्यान में रखिए। प्रभु यीशु मसीह के आने का उद्देश्य यही था। और जहां तक बीमारियों की बात है, चंगाई की बात है, परमेश्वर अपनी मर्जी से लोगों को चंगा करता है, बिल्कुल करता है, आज भी करता है। ऐसे कई लोग हैं जिन्होंने चंगाई पाई, आत्मिक चंगाई पाई और शारीरिक चंगाई पाई, है ना। तो ये परमेश्वर के इच्छा के अनुसार है कि वो कैसे किसको क्या चंगाई देता। लेकिन परमेश्वर की इच्छा तो यही है कि सब पापों से पश्चाताप करें, सब प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करें, ताकि उनके नाम जीवन की पुस्तक में लिखे जाएँ। अब उसके बाद अगर प्रभु हमें चंगाई देता है तो ये बड़े आनंद की बात होगी, खुशी की बात होगी, परमेश्वर की स्तुति और महिमा की बात होगी, है ना। तो आज हमने मेरे ख्याल में आ, मैं आपकी कुछ बातों को क्लियर किया होऊँगा कि शारीरिक चंगाई या आत्मिक चंगाई। परमेश्वर चाहता है कि हम आत्मिक रीति से पहले चंगे हो जाएँ, और यदि वो उसकी इच्छा है कि वो हमें शारीरिक रूप से भी चंगाई दे तो भाई हम प्रार्थना करें और हो सकता है परमेश्वर हमारी बीमारी को दूर करे। वो करता भी है, मेरे साथ भी हुआ, शायद आपके साथ भी हुआ। लेकिन प्राथमिकता चंगाई नहीं, शारीरिक चंगाई नहीं, आत्मिक चंगाई है, ये है प्राथमिकता। और इस और इसलिए मैंने जैसे कि वचन से आपके सामने रखा कि पूरे नए नियम में हम इस बात को देखते हैं कि हमारे पाप क्षमा करना है, वो पापों के लिए बलिदान हुआ और वो तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा और वो हमें आत्मिक रीति से अपने पास ले आता है जब हम उस पर विश्वास करते हैं, अपने पापों से पश्चाताप करते हैं। तो मेरी यह आशा है कि आप इस बात को क्लियर रूप से, साफ रीति से समझ गए होंगे कि आत्मिक चंगाई सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट, महत्वपूर्ण बात है, और उसके बाद शारीरिक चंगाई अगर परमेश्वर की इच्छा है तो वो हमें शारीरिक चंगाई भी दे सकता है। सो परमेश्वर हमें इन बातों को समझने में, ताकि हम और परिपक्व हो जाएं अपने सोच में, बाइबल की जो सोच है वो हमारे मन में पूरी रीति से सही रूप से बैठ सके। परमेश्वर हमारी इसमें अगुवाई करे।